ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबे का सागत आगे बढ़ेंगे जो अविधान सभावे नेता प्रतिपक्ष कमलनाथ उबी सी मुद्दे पर सरकार को घेरा उन्होंने कहा कि प्रदेश में पंचाज चुनाफ की प्रक्रिया चल रही है लेकिन पता ही नहीं है कि आरक्षन होगा या नहीं विवेक तन्खा ने तो साफ कर दिया कि जो आरक्षन के लिए नहीं रोटेशन के लिए कोट गए थे लेकिन सरकार चप बैठी रही कोट नहीं गई उन्होंने का कि मेरी मांग है कि सियम शिवराज सदन में आरक्षन, रोटेशन और परिसीमन पर सरकार का रुख साफ करें कि चुनाव होगा नहीं होगा जाने हो रहा वो जानते नहीं आरक्षन होगा या नहीं होगा जो हमारा पिछण वर्ग है वो केवल आरक्षन ठीत के प्रश नहीं है वो तो दूसरी जगे भी है जा आरक्षन नहीं है तो आज मेरी मांग तो यह है कि मुक्यमंत्री जी आप स हर पंचायत को आप अवगद करा ही है, सदन को तो करा ही है, बर इससे हर पंचायत प्रदेश का को भी जानकारी मिलेगी, वो भी तियारी कर रहा है, सब ने नॉमेरेशन फाइल कर लिया, चुना आप क्या भो लड़ेगा, और अभी तक पिछले बर का कुछ हुआ नहीं, मैं क अवगद कर दो दूसरे प्रदेशों में भी जाओंगा, अभी भी आगे जाने का प्रोग्रम है, और जो कॉंग्रेस का संगठन वह बहुत कमजोर था, प्रियंका जी ने जो उट्सा पहदा किया है, मैंने बहुत प्रदेशों का दोरा किया है, पर जो मैं देख रहा हूं क अज़ प्रदेश में उत्सा है, और जो महिलाओं, खास करके महिलाओं, जो जूड़ एं, कि मैं महिला हूं, मैं लड़ सकती हूं, ये मैंने प्रियंका जी को मद्यपदेश भी आमंत्रत किया है, और जल्दी ही उनका प्रोग्रम बनेगा है।